पटना से बड़ी खबर आपको बता दें, जहां पुलिस और पब्लिक के बीच जमकर बवाल हुआ है। चाय की दुकान पर रेड मारने गई थी पुलिस, जिस दौरान ये बवाल हुआ। चाय दुकानदार एक महिला की गिरफ्तारी पर हंगामा किया गया। हंगामा कर लोगों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया है। पुलिस ने कई राउंड फायरिंग भी की। सड़क पर टायर जलाकर लोगों ने प्रदर्शन किया। बाईपास थाने के मथनी तल इलाके की पूरी घटना ये हम आपको बता रहे हैं। तो फिलहाल ये बड़ी और अहम जानकारी हम आपको दे रहे हैं पटना से, जहां पुलिस और पब्लिक के बीच जमकर बवाल हुआ है। और देखिए किस तरह से पुलिस लाठी बरसाती नजर आ रही है। एक महिला को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस पहुंची थी और इसी दौरान अचानक से हंगामा हो गया। और इस हंगामे में देखिए किस तरह से पुलिस की ओर से, अधिकारियों की ओर से, जिनके कंधे पर जिम्मेदारी होती है रक्षा की, और खासकर अगर आपके साथ महिला कांस्टेबल नहीं है तो आप महिलाओं को छू तक नहीं सकते, ये जिम्मेदारी होती है, ये नियम होते हैं, कानून होता है। लेकिन बावजूद इसके किस तरह से लाठी चलाई जा रही है महिलाओं पर, वो आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में। बेरहम ये पुलिस आखिर क्यों इतनी उग्र हो गई, इसका अभी कुछ पता नहीं चल पाया है। मामला सिर्फ इतना है कि महिला को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस वहां पर पहुंची थी और अचानक से इस तरह का विरोध शुरू हो गया। महिला को गिरफ्तार करने के दौरान विरोध लोगों की ओर से किया गया और इस विरोध को रोकने के लिए यह एक्शन लिया गया पुलिस की ओर से।
ये चार पाँच दिन पहले पुलिस पर हमला केस में एक वांछित अभियुक्त है जिसका ये चाय का दुकान है और ये रात दिन जो है ये बगल में ये देख लीजिए अभी ट्रेन जा रहा है, ये बगल में ट्रैक है और यहाँ पर मतलब इलीगल आदमी को, आपराधिक किस्म के आदमी को बैठाता उठाता है, जिसकी सूचना हमेशा हमको मिलती थी। तो उसमें <clears throat> उसी के सिलसिले में हम लोग पूछताछ कर रहे थे चार पाँच दिन पहले। तो पूछताछ के क्रम में वो जो है वो एक हमारे पदाधिकारी हैं बृजनंदन गुप्ता, उससे पूरा उलझ गया, उनके साथ हाथापाई किया, मतलब पूरा जो है लप्पड़ थप्पड़ कर, कर दिया। कुछ नहीं मारा है, आप वीडियो देख लीजिए ठीक से, एकदम क्लियर कट देख लीजिए कि कौन मार रहा है, कौन क्या कर रहा है। हम लोग पूरा, हम लोग भी वीडियो बनाए हैं, जो कि चार पांच महिलाएं जो है हम लोग से उलझ गई हैं, हमको धसोड़ दी हैं। मैं खुद यहाँ पर था और वो आदमी जो है पिंकू कुमार, वो बैठने को तैयार नहीं था।